नमस्कार आप देख रहें आर्जी रियूस मैं हूँ आपके साथ पुश्पानली साहू कोरोना संक्रमन को देखते हुए सरकार ने फिलहाल स्कूलों को नहीं खुलने का निर्णे लिया है और वहें विभाग ने निर्देश दे दिया है कि बच्चों को स्कूल नहीं बुलाना है सावधानी पूर्वक मुहला क्लास में ही बच्चों को पढ़ाना है और गुर्वन्ता युक्त सूखा राशन बच्चों के घर तक पहुचाना है लेकिन अफसर साही की ये तस्वीर कुछ और ही बया करती है देखिए इस रिपोर्ट में जरत ध्यान से देखिए ये चावल है ये वो चावल है जिसे स्कूली बच्चे खाते हैं और सरकार के नुमायंदे इसे गुर्वन्ता युक्त सूखा राशन की श्रेणी में रखते हैं और इस स्कूली बच्चों को बाट कर खुब वहवाही लूट रहे हैं और बच्चे इस बेहत घटिया चावल को खाने को मजबूर है यह पूरा ताजा मामला सूरजपूर जीले के प्रताप पुर्विकास खंड का है जहां साशन के बच्चों को स्कूल ना बुलाने की निर्देश के बावजुद भी स्कूल में बच्चों को बुलाकर राशन के नाप तॉल और पैकिंग का कार्य कराया जा रहा है और बच्चों को दिया भी जा रहा है बेहत घटिया सुखा राशन जाए थोड़ सा हेल्फ करने लगे हमारा सुईपर जो है उसका अगात है नहीं तो मैं बटा सा हेल्फ करने लोगो महिला लोगा है इंको पिछले मा का है चावल थोड़ सा घूना है इसमें तो ये खीडा बच्चों को देने के लिए कौन निर्देशित किया है मिर्देशि तश्वीरों में दिख रहे हैं इस चावल को जरा ध्यान से देखिए इसमें दिख रहे हैं ये किंडि सिक्षा विभाग की दावों की पोल खोल रहे हैं बच्चों को बहतर क्वालिटी का सूखा राशन मिले इसके लिए विभाक ने हर एक संकुल इस्थर में CSA की न्युक्ति कर रखी है लेकिन मॉनेटरिंग के अभाओ के गरीब बच्चों को खाने के लिए मिल रहा है ऐसा घटिया चावल जिसे खाना तो दूर खाने की बारे में सोचा भी नी जा सकता बचा हुए चावल है अब यह की रखे रखे उसमें थोड़ा सा किड़े उगर आ गए हैं कि सरको चाहिए कि उसको साब सफाई करवा के दिवाना चाहिए था खाने योग है क्या चावल भी इस वक्त तो खाने योग नहीं बेगर सफाई किये हुए संबंधित मामले में विकास खंड सिक्छा अधिकारी जाज कर कारवाही का आस्वाशन दे रहे हैं लेकिन यह बड़ा सवाल उठता है आखिर कब तक अफसर शाही का खाम्याजा गरीब बच्चों को भुगतना पड़ेगा और कब तक ऐसा कीड़ा युक्त चावल खाकर ग वित्रण को बंद करा दिया गया है दरसल लावडाउन की वज़े से और खाध्यान पहले नहीं बड़ सका इस वज़े से खराब पड़ गये तो इनको बाटने के लिए बिल्कुल मना कर दिया गया इनको पहले से भी तेसित किया गया है पदान पाटकों को कि इस तरह का जो बाटने के समय में तभी विद्रित किया जाएगा सर एक और मामला आया था मैं भी वहाँ पर कल उपस्थित था विद्याले के जो प्रधान पाठक है वो छोटे-छोटे बच्चों से उसको पैकेट बनवा रहे थे तो यह कहां तक सही है यह बिल्कुल सही नहीं है विद्याल पाठक के ओपर कारवाई होगा विल्कुल उनको सोपजनोट इजारी कर दिया गया है उनको प्रस्तूत करने के लिए बोला गया है उनके जबाब ताहना इंतजार कर रहे हैं अगर वो कि शिपाई कर दो कर दो